Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं halter neck umbrella cut baby dress, और वो भी बहुत आसान तरीके से। और उसके लिए मैंने कपड़ा लिया है और मैंने कपड़ा लिया है ढाई मीटर। और इस ढाई मीटर कपड़े में से हम halter neck umbrella cut baby dress बना रहे हैं। और सबसे पहले हम ऊपर की टॉप निकालेंगे और ऊपर की टॉप निकालने के लिए हम सबसे पहले कपड़े को फोल्ड करेंगे। हम उतना फोल्ड करेंगे कपड़ा जितना हमें चाहिए। हमें बत्तीस इंच की चौड़ाई की टॉप चाहिए तो हम आठ इंच और एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं, नौ इंच चौड़ाई ले रहे हैं हम फोल्ड करने के बाद। और सबसे पहले हम एक निशान लगाएंगे बारह इंच कपड़ा छोड़ने के बाद ऊपर की तरफ। ऐसे हमें ऊपर की तरफ बारह इंच कपड़ा छोड़ना है और आप इससे भी ज़्यादा ले सकती हैं। और सबसे पहले हम एक निशान लगाएंगे, तीरा लेंगे हम, तीरा जैसे बारह है तो छः इंच पे एक निशान लगाएंगे। इसके बाद आर्म होल्स की लेंथ भी हम छः इंच ही लेंगे। और जैसे कि चौड़ाई हमारी बत्तीस है तो उसका फोर्थ भाग आठ इंच पे एक निशान लगाएंगे और एक इंच हमें इसमें एक्स्ट्रा लेना है। और इसके बाद जैसे कि टॉप की लेंथ हम रखेंगे तेरह इंच, तो सिल के तैयार हमारी तेरह इंच होगी तो हम चौदह इंच इसे लेंगे, इसकी लेंथ लेंगे चौदह इंच। जो हमारा ये ऊपर का हिस्सा है बेबी ड्रेस का वो हम निकाल रहे हैं। और चौदह इंच लेने के बाद हम इसे ऐसे सीधा निशान लगाएंगे। और इसके बाद जैसे कि हमारी पेटी है पच्चीस तो उसका फोर्थ भाग लेंगे साढ़े छः इंच और एक इंच इसमें भी प्लस करेंगे और इन निशानों को हम ऊपर की तरफ मिलाएंगे। और दूसरे निशान को भी हमें ऐसे ही मिलाना है। और इसके बाद हम आर्म होल्स की cutting के लिए एक निशान लगाएंगे हाफ इंच पे, क्योंकि हमारा जो ये पर्दा है ये फ्रंट पर्दा है। हाफ इंच पे निशान लगाने के बाद एक इंच हम गले के लिए निशान लगाएंगे, क्योंकि हम Halter neck गला बना रहे हैं। और इसके बाद दूसरा निशान हम दो इंच पे लगाएंगे, क्योंकि जो हमारी इसमें बद्दी बनेगी वो एक इंच की बनेगी, हाफ हाफ इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा दोनों इंच, तो हम दो इंच ले रहे हैं और एक इंच हम गले पर निशान लगाया है। और इसके बाद जो हमने दो इंच पे निशान लगाया था वो हमें आर्म होल से ऐसे इसकी गोलाई करेंगे, क्योंकि जो हमारे ये टॉप है इसमें हम मुड्ढे नहीं बनाएंगे। इसके बाद गले की लेंथ रखेंगे हम छः इंच।
और छः इंच रखने के बाद इसकी चौड़ाई हम सवा दो इंच के करीब लेंगे और आप जितनी रखना चाहती हैं आप चौड़ाई अपने अनुसार ले सकती हैं। और जैसे कि हमने लेंथ छः इंच ली है तो हम उसका हाफ तीन इंच पे एक निशान लगाएंगे। तीन इंच पे निशान लगाने के बाद हम इसकी एक इंच पे गोलाई करेंगे और आप जितना भी बड़ा गला बनाएं उसका आधा लें। जैसे जो मैंने तीन इंच पे निशान लगाया है, यदि आप आठ इंच का गला बनाना चाहती हैं तो आप चार इंच पे ऐसे निशान लगाएं और चार इंच तक ऐसे गोलाई करें जो मैंने तीन इंच पे की है। और इसके बाद इस तरीके से हमें इसकी गोलाई करनी है ऊपर की तरफ। ऐसे ही हम गला बनाते हैं। और इसके बाद जो हमने एक इंच पे निशान लगाया था इसे हम ऐसे सीधा कर देंगे। और इसके बाद जो हमारा दूसरा निशान है उसे भी हम ऊपर की तरफ सीधा करेंगे। पहले हम इसे कर लेते हैं। अब दूसरे निशान को भी हमें ऐसे ही सीधा करना है सेम। और इसके बाद अब हम पेटी पे निशान लगाएंगे और पेटी पर हमें नीचे बंद साइड से ऊपर की तरफ डेढ़ इंच पे ऐसे गोलाई करनी है। आप नाप के भी गोलाई कर सकती हैं ऐसे। नीचे से आपको डेढ़ इंच ऊपर की तरफ लेना है और ऐसे रखने के बाद नीचे की तरफ आपको इसकी गोलाई करनी है। अब हम इसकी cutting करेंगे। ऐसे हमें इसकी cutting करनी है अच्छे से, जो हमने निशान लगाए थे। देखिए cutting हमने कर ली है और इसके बाद हम बैक पर्दा निकालेंगे। और बैक पर्दा निकालने के लिए हमने ये कपड़ा लिया है और इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें फ्रंट पर्दे को लेना है और इसके ऊपर रखना है। और आप इसकी चौड़ाई हमें फोल्ड करने के बाद पाँच इंच एक्स्ट्रा लेनी है फ्रंट पर्दे से बैक पर्दे की। और ये हम जो बैक पर्दा लेंगे वो हम आर्म होल्स तक ही लेंगे, उसके ऊपर नहीं लेंगे हम। और ऐसे हमने निशान लगाया है और निशान लगाने के बाद हमें ऐसे ऐसे लास्ट तक सीधा करना है। सिर्फ हमारी इतनी ही cutting होनी है बैक पर्दे की।
ऐसे अब हमें पूरे की ही cutting करनी है। ये हमारी जो ऊपर की टॉप बनेगी ड्रेस की, वो मैंने कट कर ली है। और इसके बाद हम ड्रेस का नीचे का हिस्सा निकालेंगे और इसके लिए हमें कपड़े को एक बार फोल्ड करना है। और फोल्ड करने के बाद हमें इसे तिरछा फोल्ड करना है, जैसे हम करते हैं। ऐसे हमने इसे तिरछा फोल्ड किया है। तिरछा फोल्ड करने के बाद इसे हमें ऊपर की जो हमने ये चोली निकाली है, इसे हमें ऐसे रखना है और ऐसे हमें निशान लगाने हैं इसमें। निशान लगाने के बाद जितनी भी हमें इसकी लेंथ रखनी है, जैसे कि हमने तेरह इंच तो ऊपर की ली है, चोली की लेंथ ली है सिल सिल के तैयार, और इसके बाद जो हम नीचे की लेंथ लेंगे वो हम तेईस इंच लेंगे। एक इंच हम इसमें सिलाई के लिए ले रहे हैं, बाईस इंच हमारा नीचे का हिस्सा रहेगा सिल के तैयार और तेरह इंच ऊपर का, तो टोटल हमारी लेंथ इस ड्रेस की रहेगी पैंतीस इंच। तो हम इसमें तेईस इंच पर ही हमें पूरे में ऐसे निशान लगाने हैं, इसमें बंद साइड की तरफ भी और खुले साइड की तरफ भी। और इसके बाद हमें ऊपर से इंची टेप को रखना है और ऐसे ही हमें तेईस इंच पे पूरे पे ही निशान लगाने हैं। और निशान लगाने के बाद हम ऐसे इसकी गोलाई करेंगे। गोलाई करने के बाद हमें इसकी cutting करनी है। देखिए ड्रेस की हमारी जो ये cutting है ये हो गई है। अब हम इसकी stitching करेंगे। सबसे पहले हमें एक कपड़ा लेना है और आप कपड़े की चौड़ाई उतनी ही ले सकती हैं जितनी इस ड्रेस की है। और मेरा कपड़ा कम था इसलिए मैंने इसकी चौड़ाई नीचे से ज़्यादा ली है और ऊपर से मैंने कम कर दी है। या आप जैसे मैंने ली है आप इसी अनुसार ले सकती हैं इसकी चौड़ाई। और ऐसे आपको रखना है। और जो नीचे का जो हमारा कपड़ा है इसकी लेंथ मैंने आर्म होल से एक इंच ही नीचे रखी है, ज़्यादा नहीं रखी। अब यदि आप चाहें तो आप पूरी लेंथ ले सकती हैं इस कपड़े की, जितनी ये ऊपर का हिस्सा है उतनी। और इसके बाद हमें इसमें निशान लगाने हैं। हम निशान इसलिए लगाते हैं ताकि जो हम stitching करें वो हम सही से कर सकें, हमारा जो गला है टेढ़ा ना हो। और चाहें तो आप इसमें बुकरम भी लगा सकते हैं। मैं इसमें बुकरम नहीं लगा रही हूँ, मैं सिंपल एक कपड़ा ही लगा रही हूँ इसमें गले बनाने के लिए। तो हमें निशान लगाना है और निशान लगाने के बाद हमें जो निशान लगाए हैं इन पे stitching करनी है। और stitching करने का वही सिंपल तरीका है, जितना कपड़ा हम पहली बार में लेते हैं सिलाई में उतना ही हमें लास्ट तक लेना होता है और इससे फिनिशिंग बहुत अच्छे से आती है। और इसी तरीके से हमें पूरे में ही सिलाई लगानी है।
और इसी तरीके से हमें इस गले में पूरे में ही सिलाई लगानी है। और जैसे मैं गले में सिलाई लगा रही हूँ, ऐसे ही आपको साइड में भी सिलाई लगानी है आर्म होल्स तक। और ऐसे ही आपको दूसरी साइड में भी आर्म होल्स तक ही सिलाई लगानी है। ऐसे हमें पहले इस गले में लगानी है। देखिए, हमने गले के अंदर की साइड की तरफ सिलाई लगा दी है और इसके बाद हम बाहर की तरफ भी सिलाई लगाएंगे, जो हम आर्म होल्स की तरफ लगाएंगे। और इसमें भी हमें पूरे में ही सिलाई लगानी है। देखिए, मैंने इसमें पूरे में ही सिलाई लगा दी है। ये अंदर की तरफ भी लगाई है और बाहर की तरफ भी, दोनों तरफ मैंने सिलाई लगाई है। और इसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें कट करना है। जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा था इसे हमने कट कर दिया है और इसके बाद हम इन्हें सीधा करेंगे। और ये जो हमारा नीचे का कपड़ा है इसे हम फोल्ड करेंगे और इसे हम पेचकस या पेन की सहायता से इन्हें ऐसे करना है और फिर हमें इन्हें सीधा करना है। दोनों साइड की जो हमारी ये बद्दी है इन्हें हमें सीधा करना है। हमने ये दोनों साइड की बद्दियों को सीधा कर लिया है और हम इनमें किनारी पर सिलाई लगाएंगे ताकि जो हमारा ये कपड़ा है अंदर की तरफ फोल्ड ना हो, क्योंकि इसमें बुकरम नहीं है तो हमें इसमें साइड में सिलाई लगानी है। ऐसे ही हमें आर्म होल्स की तरफ भी सिलाई लगानी है, दूसरी साइड में भी।
देखिए हमने इसमें सिलाई लगा ली है और आप इसे सिंगल ही फोल्ड करें, ऊपर के कपड़े को ही ऐसे फोल्ड कर लें या इसे ऐसे सिलाई लगा लें या इस पर आप तुरपाई कर लें। और इसके बाद जो हमारा बैक पर्दा है हम इसे तैयार करेंगे और सबसे पहले हम ऊपर फोल्ड करेंगे इसे। हमें ऊपर सिर्फ हाफ इंच ही फोल्ड करना है, हमें इसे पूरे को ही फोल्ड करना है। देखिए हमने इसे पूरे को फोल्ड कर लिया है और इसके बाद हम इसमें ऊपर की तरफ चार लास्टिक लगाएंगे और वो लगाने के लिए हम निशान लगाएंगे पहले। और ये जो हमने लास्टिक ली है ये हमने साढ़े बारह इंच की ली है, क्योंकि जो हमारी पेटी है वो पच्चीस इंच की है तो उसका हाफ ही हम साढ़े बारह इंच लेंगे। तो हम लास्टिक की जो लेंथ लेंगे साढ़े बारह इंच लेंगे और ये जो हम लगाएंगे, जो हमने ये कपड़ा फोल्ड किया है इससे नीचे की तरफ लगानी है सिलाई। और इसके बाद जो हम दूसरी लास्टिक लगाएंगे इसमें वो हम एक इंच नापेंगे लास्टिक के बाद, ऐसे हमें रखना है और एक इंच हमें नापना है तब लगाएंगे। और ऐसे ही हमें तीसरी लास्टिक भी ऐसे ही लगानी है और चौथी लास्टिक भी हम ऐसे ही लगाएंगे एक एक इंच नापने के बाद। और आप इससे पतली लास्टिक भी ले सकती हैं लगाने के लिए। ये हमारा कपड़ा सिंगल है तो हम इसलिए इन लास्टिक को ऐसे लगा रहे हैं। यदि यदि हमारा कपड़ा डबल होता तो हम लास्टिक के बराबर सिलाई लगाते दोनों तरफ, तब इसमें लास्टिक डालते, जैसे हम कैफरी वगैरह में डालते हैं इसी तरीके से डालते इन्हें। ये हमारा कपड़ा सिंगल है इसलिए हम इन्हें ऐसे लगा रहे हैं। और ऐसे रख के हमें लास्टिक को खींचना है तब सिलाई लगानी है। ऐसे हमने इसमें एक लास्टिक लगा लिया। इसके बाद हमें दूसरी को भी ऐसे ही रखना है और ऐसे ही खींच के सिलाई लगानी है। और इसी तरीके से आप चार जो ये लास्टिक हैं इनको ऐसे ही लगाना है। देखिए इस तरीके से मैंने दो लास्टिक लगा ली हैं और इसके बाद हमें इस तीसरी को भी ऐसे ही लगाना है और चारों लास्टिकों को हमने ऐसे ही लगाया है। और इसके बाद हमने इस बैक पर्दे को और फ्रंट पर्दे को सिलना है। ऐसे हमें जो हमारा ये कपड़ा है हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और ऐसे हम ये रखेंगे। जो हमारा अंदर की साइड में कपड़ा था उसे फोल्ड करना है और ऐसे रखने के बाद हम सिलाई लगाएंगे।
और ऐसे ही हमें दूसरी साइड में भी सिलाई लगानी है। और जो हमारे इस ड्रेस की ऊपर की टॉप थी वो हमारी तैयार हो गई है और ये हमारा बैक साइड है। अब जो हम नीचे का हिस्सा जोड़ेंगे उसे जोड़ने के लिए हमने ये नीचे का जो हिस्सा है इसे रखना है और रखने के बाद हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे। ये हमारे दो पर्दे हैं, बैक और फ्रंट। हमें ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमें सेंटर पॉइंट को निशान लगाना है और इधर से भी हमें साढ़े छः इंच लेना है क्योंकि हमारी पेटी पच्चीस है तो हम फोर्थ भाग लेंगे क्योंकि हमने सेंटर पॉइंट पे निशान लगाया है और साढ़े छः ही हमें दूसरी तरफ लेना है और लेने के बाद हम दोनों साइड में सिलाई लगाएंगे। और ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी सिलाई लगाएंगे। हमने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है और इसके बाद हमें इस सेंटर पॉइंट को कट करना है ऐसे। और इसके बाद जो हमारा टॉप है ऊपर की, इसके भी सेंटर पॉइंट को, फ्रंट के सेंटर पॉइंट को भी कट करना है और बैक के भी सेंटर पॉइंट को हमें कट करना है। ऐसे हमने दोनों सेंटर पॉइंटों को कट कर लिया है और इसके बाद हमें इसे ऐसे रखना है अंदर की तरफ। और जो हमारे सेंटर पॉइंट है वो फ्रंट के सेंटर पॉइंट को ऐसे रखना है और यहीं से हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हमें पूरे में ही सिलाई लगानी है। और जो हम बैक साइड में सिलाई लगाएंगे, जो हमारी ये लास्टिक से चुन्नट आ गई हैं उन्हें ऐसे ही भरना है। यदि आप ऐसे नहीं भर सकती हैं तो आप नीचे की तरफ भी एक लास्टिक लगा सकती हैं। जैसे हमारी ये आ रही हैं उसी तरीके से हमें ये भरनी है पूरे में ही। और ऐसे ही हमें पूरे में अब सिलाई लगा लेनी है। देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है और इसके बाद हम इसमें नीचे की तरफ भी इसे फोल्ड करेंगे। ये हमारा बैक साइड है।
अब हम इसमें नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे और हमें इस कपड़े को सिर्फ हाफ इंच ही फोल्ड करना है, क्योंकि हमने टोटल इसमें एक इंच ही कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था। हाफ इंच ऊपर सिलाई में चला गया और हाफ इंच हमने इसे फोल्ड कर दिया है। और इसके बाद हमने नेट के कपड़े से तीन फ्लावर बनाए थे, ये ये हमें लगाने हैं। यदि आप को ये फ्लावर बनाने सीखने हैं तो मेरी एक ड्रेस है, बेबी ड्रेस, उसमें आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। इन्हें इस तरीके से रखना है और सिलाई लगानी है और आप इसे पीछे की तरफ ऐसे बांधेंगे। हमारी बेबी ड्रेस बनके तैयार है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.